नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका VKS physics academy में। आज हम BSc final year exam 2022 के लिए physics के पेपर टू के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो है वो अपलोड कर रहे हैं। यहाँ पर हमारा पेपर है nuclear and solid state physics, unit number पाँच है energy band theory and conductivity, यानी कि ऊर्जा बैंड सिद्धांत और चालकता। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा डिटेल से बता देता हूँ कि अब तक हमने कौन से पेपर की कितनी यूनिट को अपलोड कर दिया है, जिससे कि आपको सुविधा हो जाए। जो विद्यार्थी आज पहली बार हमारी चैनल से वीडियो देख रहे हैं उनको भी ये पता लग सके कि अब तक हमने कौन सी वीडियो अपलोड की है। तो यहाँ पर जो पेपर फर्स्ट है Quantum mechanics का, उसकी तीन यूनिट के इंपॉर्टेंट प्रश्न मैंने अपलोड कर रखे हैं। सबसे पहले जो वीडियो अपलोड की थी क्वांटम के, उस पर लगभग चौदह हज़ार के आसपास व्यूज हमारे आ चुके हैं और हर साल हम वीडियोज अपलोड करते हैं जिसमें से काफ़ी जो पर्सन है वो एग्जाम के अंदर आ जाते हैं। उसी उम्मीद के साथ हम इस वर्ष भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज जो है अपलोड कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्वांटम की मैंने तीन यूनिट को अपलोड कर दिया है, क्योंकि एग्जाम पैटर्न पचास परसेंट का है तो आपकी तीन यूनिट से ही आपका पेपर जो क्लियर हो जाएगा। और इसके बाद Electronics की अगर हम बात करें पहले, तो Electronics आपका थर्ड पेपर है महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय के अनुसार। तो उसमें एक यूनिट जो है Circuit Analysis, परिपथीय विश्लेषण, उसकी वीडियो में अपलोड कर चुका हूं और इसके बाद मैं उसके भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो अपलोड कर दूंगा। पेपर नंबर दो जो आता है nuclear and solid state physics का, उसके अंदर न्यूक्लियर्स की तीन यूनिट होती हैं और सॉलिड की दो यूनिट हैं। तो nuclear की मैंने जो तीसरी यूनिट है एक्सीलेटर और डिटेक्टर वाली, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न अपलोड कर रखे हैं। और सॉलिड के एक जो यूनिट है, चार नंबर यूनिट जो है अपनी, वो अभी मैंने कल ही अपलोड की थी और आज पांच यूनिट अपलोड कर रहा हूँ। इसका मतलब हम सेकंड पेपर है वो कंप्लीट कर चुके हैं तीन यूनिट के साथ। अब हमारे पास सिर्फ दो ही यूनिट बचेंगी फाइनल ईयर की, bsc 3rd year की या फाइनल ईयर की Electronics के, उनको भी मैं जल्द ही अपलोड कर दूंगा, कल और परसों या एक दिन में दो वीडियो अपलोड करके उसको कंप्लीट खत्म कर दूंगा। तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कर देना, आपके लिए ये मेहनत की जा रही है, इससे आपको बेनिफिट जरूर होगा। और यहाँ पर आपको सेक्शन वाइज प्रश्न जो है वो मैं आपको बताऊंगा, सेक्शन ए में कौन से प्रश्न तैयार करने हैं, बी में कौन से करने हैं और सी में कौन से करने हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, यूनिट नंबर पाँच है हमारी, सेक्शन ए हम शुरू कर रहे हैं। एक बात मैं आपको और बता देना चाहता हूं कि आपको ये देखने से लग रहा होगा कि मैंने काफ़ी क्वेश्चन इसके अंदर डाल दिए हैं, लेकिन एक बात का आप ध्यान रखें, क्योंकि ये जो पाँच नंबर यूनिट है इसके अंदर दो चैप्टर लगते हैं, तो दो चैप्टर होने का मतलब है कि दोनों से क्वेश्चन आती हैं, तो क्वेश्चन की संख्या तो बढ़नी ही है। इसके बाद यहाँ पर जो मैं सेक्शन ए में प्रश्न डाल रहा हूँ, ये क्वेश्चन बता रहा हूँ, ये डेफिनेशन टाइप क्वेश्चन है जो कि डेढ़ नंबर के अंदर आते हैं। तो यही क्वेश्चन जो है वो जब आप सेक्शन बी के अंदर मैं आपको बताऊंगा, सेक्शन सी में बताऊंगा, तो टॉपिक्स तो वही रहेंगे, लेकिन मैं यहाँ पे आपको अलग-अलग बता देता हूँ कि इसमें डेफिनेशन ये पढ़नी है आपको, सेक्शन बी के लिए इतना तैयार करना है और सेक्शन सी के लिए इतना तैयार करना है। तो इनकी संख्या को देखकर आप घबराएं नहीं, ये आपको टॉपिक्स वही हैं, बस मैंने अलग-अलग उनको छांट के और सेक्शन के अंदर डाल दिए हैं। और यहाँ पर टाइम की कमी के कारण मैं आपको डायरेक्ट ये बता रहा हूँ ऐसे लिखे हुए, वरना मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों के अंदर टाइप करके आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करवाता हूँ, लेकिन यहाँ पर टाइम कम है इसलिए मैं डायरेक्ट आपको बता रहा हूँ, साथ साथ में इंग्लिश में कन्वर्ट कर दूंगा तो आप इसको सुन के अपना प्रश्न जो नोट कर लेना। सबसे पहले हम शुरू करते हैं। सेक्शन ए के लिए हमारा प्रश्न जो है वो रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आवर्ती विभव की आपको डेफिनेशन तैयार करनी है और आवर्ती जालक की यानी पीरियोडिक पोटेंशियल और पीरियोडिक लेटिस क्या होता है, इन दोनों की डेफिनेशन आपको तैयार रखनी है। ब्लाक प्रमेय का स्टेटमेंट क्या है, इसे आप कई बार ब्लोच थ्योरम भी बोल देते हैं, इसका स्टेटमेंट आपको तैयार करना है। ये सेक्शन सी के अंदर भी मैं आपको बताऊंगा। क्रोनी पेनी मॉडल में आवर्ती विभव का चित्र यानी जो क्रोनी पेनी मॉडल है आपका, उसके अंदर जो पीरियोडिक पोटेंशियल है उसका डायग्राम किस प्रकार से बनाते हैं वो डायग्राम आपको ध्यान रखना है। इसके बाद गतिशीलता और अपवाह वेग यानी कि मोबिलिटी और ड्रिफ्ट वेलोसिटी की डेफिनेशन आपको याद करनी है। वोल्टेज मान अभिगमन समीकरण जो है, वोल्टेज मान ट्रांसपोर्टेशन जो इक्वेशन है वो आपको तैयार करनी है। सेक्शन बी के लिए भी इसको तैयार करना है और इसकी डेफिनेशन यानी डायरेक्ट समीकरण का जो रिलेशन है वो क्या है ये आपको डेढ़ नंबर में पूछा जा सकता है। लोरेंज संख्या क्या है, इसको डेफिनेशन के तौर पे आप याद रखें। मोटेशन नियम क्या है, मोटेशन नियम का जो स्टेटमेंट है वो आपको सेक्शन ए के लिए तैयार करना है और इसको तीन नंबर यानी सेक्शन बी के लिए भी आपको तैयार रखना है, जिससे अगर सेक्शन बी में अगर ये आता है तो वहां पर भी आप इसको क्लियर कर पाते हैं। इसके बाद विंडेमान फ्रांज नियम जो है ये आ जाता है। हाल प्रभाव, होल प्रभाव काफी इंपॉर्टेंट है। होल प्रभाव के अंदर ये होल इफेक्ट क्या है, होल कोफिशिएंट, होल गुणांक कैसे ज्ञात करते हैं और इसका जो प्रायोगिक सत्यापन है, ये पूरा टॉपिक है सेक्शन सी के अंदर भी आने की संभावनाएं हैं, तो इसको आप पूरा तैयार करेंगे तो ये तीनों सेक्शन के लिए जो है वो अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं एक और बता रहा हूं जिसको आप ध्यान रखें, ऐसी कौन सी दो धातुएं हैं जिनका होल गुणांक है वो पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं, जिंक और कैडमियम ये दो धातुएं हैं जिनका होल गुणांक पॉजिटिव होता है, बाकी जो मोस्टली धातुएं उनका नेगेटिव होता है। तो इनको आप अच्छे तरीके से याद रखें, जिंक और कैडमियम दो धातुएं हैं जिनका होल गुणांक जो है वो पॉजिटिव होता है। अब हम बात करते हैं सेक्शन बी की। तो सेक्शन बी के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं क्रोनी पेनी मॉडल के निष्कर्ष यानी कि जो इसके जो रिजल्ट आते हैं वो रिजल्ट क्या है, ये आपको सेक्शन बी के अंदर जो तीन नंबर का प्रश्न है वो इफेक्टिव प्रश्न बिल्कुल बनता है। तो क्रोनी पेनी मॉडल जब आप तैयार करेंगे तो उसका स्टेटमेंट भी आपके पास आ जाएगा, उसके निष्कर्ष भी आ जाएंगे। फिर सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न एक और इसके अंदर आता है, इलेक्ट्रॉन का प्रभावी द्रव्यमान क्या है, इलेक्ट्रॉन का इफेक्टिव मास क्या है। जब आप इलेक्ट्रॉन के इफेक्टिव मास को पढ़ेंगे तो इसमें एक फ्री इलेक्ट्रॉन का जो इफेक्टिव मास है वो नॉर्मल इलेक्ट्रॉन से किस प्रकार से डिफरेंस खाता है, मेल खाता है, ये थोड़ा सा आप जरूर पढ़ लेना। और रेखीय जालक के लिए क्रोनी पेनी मॉडल है वो किस प्रकार से आता है, इसका रिजल्ट क्या आता है, ये आप अच्छे तरीके से याद कर लेना। क्रोनी पेनी मॉडल के अंदर मैंने आपको इसकी डेफिनेशन बताई है, इसके रिजल्ट बताए हैं और एक लीनियर लैटिस के लिए इसके जो क्रोनी पेनी मॉडल है इसके क्या रिजल्ट्स हैं, क्या ये डेफिनेशन किस प्रकार से इसकी बनती है, कैसे इसका फॉर्मूला बनता है, ये आपको बताना है।
इसके बाद आता है ब्लाक तरंग फलन क्या है, ये आपको बताना है कि ब्लाक तरंग फलन, ब्लाक वेव फंक्शन क्या है और उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, उन प्रॉपर्टीज को आपको डिस्क्राइब करना है, उनका उल्लेख करना है। इसके बाद विंडेमान फ्रिंज नियम को आपको व्युत्पन्न करना है, ड्राइव करना है। ये विंडेमान फ्रिंज नियम होता क्या है, ये सेक्शन ए के अंदर भी आ सकता है और सेक्शन बी के अंदर इसको पूरा डिफाइन करना भी आ सकता है। तो दोनों क्वेश्चन आपके दोनों सेक्शन कंप्लीट हो जाएंगे एक टॉपिक से। इसी प्रकार वोल्टेज मान अभिगमन समीकरण जो है उसको भी इसका फॉर्मूला ड्राइव करना आपसे पूछा जा सकता है, तो ये भी आपका दोनों सेक्शन के लिए तैयार हो जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं सेक्शन सी की। तो सेक्शन सी के अंदर हमारे पास दोनों चैप्टर से एक एक क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ। ब्लाक फर्मे को पूरा स्टेटमेंट देके और पूरा जो प्रूफ करना है जो आपका आ सकता है, या होल इफेक्ट जो है, पिछली बार क्या हुआ था कि होल प्रभाव को पूछ लिया और उसके साथ में जो ड्रूड का लोरेंज अपभ्रष्टता सिद्धांत है उसको पूछ लिया था। तो अब की बार हो सकता है पूरा होल इफेक्ट है वो डिटेल से आ जाए, तो होल इफेक्ट को अच्छे तरीके से तैयार कर लेना और ब्लॉक प्रमेय को आप भी अच्छे तरीके से तैयार कर लेना। वैसे आपके पास तीन Unit हैं, तीन Unit से आपके पास सेक्शन सी के लिए जो प्रश्न है वो जरूर तैयार हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। video को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कर देना। अगर पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को subscribe कर लेना। भविष्य में आपको बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण जानकारियां, वीडियो लेक्चर्स, नोट्स वगैरह आपको मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। धन्यवाद।